बच्चे हों या बड़े हों, कैल्शियम या विटामिन की कमी है तो इस पाउडर को बनाकर आप अपने घर में रख लें। अक्सर बच्चों के चेहरे पर वाइट वाइट कैल्शियम के धब्बे पड़ जाते हैं या टांगों में दर्द होता है या माइग्रेन होता है। सिर्फ़ एक चमचा इस पाउडर का डेली खा लें, पंद्रह दिन में आपको इसका वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। तो चलिए इस पाउडर की रेसिपी को देख लेते हैं। तो इस पाउडर को बनाकर आप एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो एक फ्राई पैन के अंदर मैंने दो कप मखाने ले लिए हैं। मखाने के बेशुमार फ़ायदे जो सभी को पता हैं, मखाने हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। इसके बेशुमार फ़ायदे आपको यूट्यूब पर मिल जाएँगे। तो देखिए, मखानों को हमने रोस्ट कर लेना है। मखानों को हमने इतना रोस्ट कर लेना है कि मखानों का जो कलर है वो इस तरह से गोल्डन सा हो जाए। और जब हम इसको इस तरह से तोड़ें तो बहुत ही आसानी से टूट जाए। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर देखिए 10 से 15 मिनट में मखाने यहाँ पर हमारे रोस्ट हो चुके हैं। तो मखानों को एक अलग प्लेट में निकाल कर मैं ठंडा करने के लिए साइड पे रख देती हूँ। इतनी देर देखिए इसी फ्राई पैन के अंदर हाफ़ कप मैंने सफ़ेद तिल भी ऐड कर दिए हैं। तो सफ़ेद तिल को भी हमने हल्का सा गोल्डन सा कलर होने तक इस तरह से रोस्ट कर लेना है। तो लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे तो बहुत ही अच्छे से रोस्ट होंगे। इसके साथ ही 20 से 25 बादाम भी मैंने रोस्ट कर लिए हैं। तो मखाने ठंडे हो चुके हैं, अब मखानों को हम पीस लेते हैं। तो इस तरह से मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डालकर मखानों को पीस लेते हैं। दो से तीन बारियों में हम इस तरह से इन मखानों को पीस कर पाउडर बना लेते हैं और छान कर एक बाउल के अंदर ऐड कर देते हैं। तो इस पूरे पाउडर को आप छान लीजिएगा, क्योंकि बच्चों के मुंह में जब मोटी मोटी चीज़ें आती हैं तो बच्चे नहीं पीते हैं। आप जब इस पाउडर को दूध के अंदर ऐड करेंगे तो बहुत ही आसानी से डिज़ोल्व हो जाएगा। इसके अंदर मैं ऐड कर देती हूँ मिश्री का पाउडर। तो मैंने थ्री टेबल स्पून मिश्री का पाउडर इसके अंदर ऐड कर दिया है। चीनी से मिश्री फिर भी बहुत बेहतर है, आँखों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इसको भी हम इस तरह से छान लेते हैं। इस तरह से मोटा मोटा सा मिक्सचर आते जाए तो आप उसको इस तरह मिक्सर ग्राइंडर के अंदर डालकर पीसते जाएँ। इसके साथ ही जो हमने सफ़ेद तिल रोस्ट किए थे वो भी हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं और सफ़ेद तिलों को भी हम इस तरह से पीस लेते हैं, इसका भी पाउडर बना लेते हैं और इसके साथ हम रोस्टेड बादाम भी इसमें ऐड करके इसको भी पीस लेते हैं। अगर अच्छी तरह से ना पिस सके तो देखिए इस तरह से मैंने इसको हावन दस्ते में भी थोड़ा सा कूट लिया था, तो बादाम भी बहुत अच्छी तरह से मैंने इसमें कूट लिए थे। तो सारी चीज़ों का पाउडर बनाकर मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो बादाम तो वैसे बच्चे शौक़ से खा लेते हैं, तो बादामों को मैंने इस तरह से ऐड कर दिया था इसमें। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा इसमें मोटा सा मिक्सचर होगा, लेकिन पूरा ये पाउडर की तरह ही है। तो यहाँ पर हमारा ताकत का ख़जाना बनकर तैयार हो चुका है। बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही है तो आप बच्चों को डेली सुबह और शाम दूध में इस पाउडर को ऐड करके दें तो बच्चे शौक़ से भी पियेंगे और बहुत ही तेज़ी से बच्चों की हाइट भी बढ़ेगी। इस ताकत के ख़जाने की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकॉन के नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कीजिएगा, क्योंकि डेली मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपीज़ लेकर आती हूँ। तो उन सारी रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल सकेगा और आप मेरी सारी वीडियोज़ वॉच कर सकेंगे। आने वाली वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।